जफलता पाने के लिए सोच और काड़े में समानता रखनी चाहिए जो कुछ सोचे उसे निश्विस समय में उरा जरूर करें नमस्कार बोलते तारे आप देख रहे हैं आपके साथ मैं हूँ सुनाली ठाकूर आज बात करेंगे एक फरवड़ी 2023 के आपके तारे क्या बोलते हैं यानि आपका राशिफल क्या है लेकिन उससे पहले क्या आपको बता है कि धार में ग्रंथों में एकादशी और पूर्णिमा के व्रत क्यों सर्वोच बताते हुए इसके अनन महिमा कही गई है वही एक वर्ष में कुल 24 एकादशिया जिसमें 12 कृष्ण पक्ष और 12 शुकल पक्ष में आती है यह सभी किस महिने में आती है इस आधार पर अलग अलग नाव दिये गए है माग महिने यानि एक फरवरी को जया एकादशी है इस दिन भगवान विष्णु के उपेंद्र रूप की पूजा होती है विष्णु जी के साथ देवी लक्षमी की पूजा की भी विधान है पुरानों में कहना है कि इस वरत और पूजा से विजय मिलता है इसलिए ही इससे जया एकादशी कहा जाता है तो कैसे करनी चाहिए जया एकादशी में पूजा आई आपको बताती हूँ इस दिन आप सुर्योदे से पहले उठकर नहाए और पानी में गंगा जल की कुछ बूंदे और चुटकी भर तिल डाले नहाने के बाद उकते हुए सुर्य को अर्ध्य दे इसके बाद मंदिर या घर में भगवान विश्नु की मूर्ती के सामने बैठकर व्रत पूजा और दान का संकल्प ले पूरे दिन अनाज ना खाए फलार में नमक नहीं खाना चाहिए इस दिन भूल से भी चावल ना खाए व्रत का संकल्प करके चौकी पर लाल कपड़ा बिछा कर विश्नु जी की मूर्ती मातलक्ष्मी सहित स्थापित करे विश्नु जी की तस्वीर को चंदन लगाए और साथी मातलक्ष्मी को रोली या सिंदूर से टीका लगाकर पुष्प और भोगर पित करे और शद्धा भाव से पूजन करते हुए फलार व्रत करे जयाय कादशी व्रत वाले दिन घी का दीपक जलाकर भगवान विश्नु का आवहन करे इसने भगवान विश्नु शिग्ड प्रशन होते हैं और घर में कभी धन धाने की कमी नहीं होती है जयाय कादिशी के देन पीले वस्त्र पीले फूल पीले रंग की पुष्प माला मिठाई फल आदी अर्पित करे फिर बाद में गाई को चारा खिलाए और जरुत मंद को कुछ दान करे जयाय कादिशी के देन किसी मंदिर में स्थित पीपल के वरिक्ष को जल चढ़ाए और उसके समीव घी के दिये जलाए ये हुई जयाय कादिशी का व्रत और पूजा और अब राशी फल के तरफ रुक करते हैं और शुरुआत मेश राशी से करते हैं आपको काफी समय से चल रही बिमारी से छुटकारा मिल सकता है इस राशी के बड़े कारोबारियों को आज के दिन बहुत सोच समझ कर पैसा निवेश करने की जरूरत है प्यार में जोल और आपसी जोडाब में इजाफा होगा और आप बात करेंगे व्रेश राशी की प्रभा आथिक लाव होने की संभावना है व्रेश के बाद मिथुन राशी की बात करते हैं आप अपने सकारात्मक रवय और आत्मविश्वास की वजह से आसपास की लोगों को प्रभावित करेंगे आर्थिक पक्ष मजबूत होने की पूरी संभावना है अगर आपने किसी शक्स क पैसा उधार दिया था तो आज आपको वो पैसा वापस मिलने की उमीद है और अब जानेंगे करक राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है खाने पीने की ऐसी चीजों से बचने की कोशिश करे जिसमें कॉलिस्ट्रोल की ज़्यादा मात्रा है उधार म मिलेगा जो आपके दिन को खुश्णुमा बना देगा बढ़िया दिन है जब आप सब के ध्यान को अपनी तरफ खीचेंगे अगर आप अपने काम पर ध्यान दे तो काम्याबी और प्रतिष्ठा आपकी होगी सिंग के बाद कन्या राशी की बात करते हैं दोस्तों का रुख सहयोगी रहेगा और वे आपको खुश रखेंगे आर्थिक तोर पर सुधार के चलते आप आसानी से काफी वक्ष से लंबित बिल और उधार चुका सकेंगे पड़िवार के सदस्यों की जरूरतों को तरजी कन्या के बाद उला राशी वाले जात्कों के लिए आज का दिन कैसा होगा ये जान लेते हैं कुछ ऐसी घटनाय आपकी परिशानी का कारण बन सकती है जिन्हें टालना मुम्किन ना हो लेकिन आप खुद को शांत बनाए रखे और हाला से निबटने के लिए तुरंत प्रत दिने की आपकी आदत पर काबू करे और जरूर से ज़्यादा वक्त और पैसा मनोरंजन पर खर्च ना करे आपकी ज्यान की प्यास आपको नए दोस्त बनाने में मददगार साबित होगी साबधान रहे क्योंकि प्यार में पढ़ना आज के दिन आपके लिए दूसरी कठिन आया खड़ी कर सकता है चले अब बात करेंगे धनूराशी की और जानेंगे धनूराशी वाले ज्यातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है आशाबादी बने और उजले पक्ष को देखे आपका विश्वास और उम्मीद आपकी इच्छाओं और आशाओं के लिए न पून भरा रहेगा आज के दिन आप उर्जा से लबरेज रहेंगे और मुम्किन है कि अच्छानक अंदेखा मुनासवा भील मिले आपके जीवन साथी की सेहत आपको चिंता में डाल सकती है चले मकर के बात कुमराशी की बात करते हैं समाजिक मेर जोल से ज्यादा सेहत को प मतिमराशी मीन की बात करते हैं आपका सबसे बड़ा सपना हकीकत में बदल सकता है लेकिन आपके उत्सा को काबू में रखे क्योंकि ज्यादा खुशी भी परिशानी की सबब बन सकती है जो लोग आपके कड़िवियों या रिशुदारों के साथ मिलकर बिजनस कर रहे हैं उन्हें आज बहुत सोच समझ कर कदम रखनी की जरूरत है नहीं तो आर्थिक नुकसान हो सकता है बच्चे रोमांचक समाचार ला सकते हैं बोलते तारे में फिल हाल इतना ही नमस्कार